मन्नु देख उसे, देख, देख उसे, क्या है? देख उसे, सबी लिड़ेचोर को इसी तरना सर से पाप तक धगा हुआ होना चाहिए जी दादा जी, आरकश ऐसा कर, तू भी बूर का पेंगा, घर के काम काज में लग जा, तरी ये रोज की चपड़ चपड़ बंद हो जाएगी अच्छा, तुके ये चाहता है, बैसे जो स्कूल में वाद में वाद में वाद परती होगी, तान होती है, उसमें तो बढ़ा कहता है, कि लड़किया लड़कों से कम नहीं है, और अभी देखने ज़र इसको? भाशर देने में क्या है, वो तो मैं अभी भी दे सकता हूँ, भाईयों और भेनों, जमाना बदल चुका है बैसकर, बैसकर, तुभी बाकि लड़कों की तरह ही है, बैसकर दो, कहेगा कुछ अच करेगा गुदू अले नराज क्यों होती है, मैं तुम मज़ा कर रहा था, तुझे मुझे पर विश्वास नहीं किया, ए मनू, हम नहीं सोचा है, हम उमारे गाओं में, उन सभी समाज के बंदलों में, जक्ड़ी महिलाओं में जाकर, जम्रुक्ता पैदा करेंगे बिल्कुल थी एक चुनोती, बिहार के सहर सा जिले में साक्षर्ता अभियान का चलाया जाना, वो भी खास तोर से मुस्ले महिलाओं के बीच सदियों से शिक्षा से दूर रही इन महिलाओं के दिलों में, साक्षर्ता का अलग जगाना कोई आसान काम नहीं था मगर यहां के साक्षर्ता कर्मियों का उत्सा देखिये, बजाए हाथ पर हाथ धरे रहने के आगे बढ़कर उन महिलाओं को सामने लाए, जिन्होंने कभी बाहर के दुनिया देखी ही नहीं थी पहली बार जब इनका वास्ता बाहरी दुनिया के सबसे खुश रसीब चिस किताबों से पड़ा, तो इनकी जिन्दगी खुश्यों से भर उठी इन्हें ऐसा लगा कि अगर कहीं जन्नत है, तो वो किताबों में लिखी अक्षरों में छुपी है तभी तो मजीदा कहती है, वो अब सब कुछ जान पहचान गई है और अमिला ने जब पहले पहल पढ़ना शुरू किया, तो उसे घर में खूब डान पड़ी थी, पर आज की तो बात कुछ और है इन महिलाओं के बीच ग्यान का प्रकाश फेलाने वाली जुलेखा खातुन को भी शुरू में पती से खूब डान सुनने पड़ती थी हमको पती रोक रहा था अंदर से बाहर नहीं जाने के लिए तो हम पती को समझा बुजा के से अपना समाज को सेवा कर रहे हैं यह तो आज सहरसा जिले में चल रहे संपून साक्षर्ता अभ्यान की एक जलक भर है पर अगर पीछे लोटके देखें तो कई सारी भयावा सचाईयां सामने आती हैं जिससे लगता है कि जो सच आज दिख रहा है उसके पीछे कितने कुर्बानी चिपी है और वो कुर्बानी दी है जिले के स्वेम सेवकोंने वो भी बगएर किसी लाप के बस उनकी दिलो दिमाग में एक ही जजबा था समाज के लिए कुछ कर गुजरने का पहले के हालात कितने बत्तर थे इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि पहले भी यहां एक बार अभियान चला था मगर वो बीच में ही दम तोड़ गया था यह जगा भी कुछ ऐसी ही है जहां समस्याओं का धेर है इस जिले की गिंदी बिहार के सबसे पिछरे जिलों में होती है पानी, बिजली, सड़क, मकान जैसे बुन्यादी सुविदाओं से वंचित लोगों की दुरदशा का अंदाजा सहजी लगाया जा सकता है हर साल लाखों लोग बार की चपेड में आकर बेघर हो जाते हैं खेती बारी का जो नुकसान होता है सो अलग बड़ी संख्या में लोग काम की तलाश में पलायन हो जाते हैं और जो यहां रहते हैं वो किसी तरह खेती ग्रहस्ती से अपना गुजारा कर लेते हैं जाहिर है जहां लोगों के पास रोटी, कपड़ा, मकान जैसी मूलभूत चीजे नहीं होंगी वहां भला पड़ाई लिखाई की उमीद कैसे की जा सकती है पर साक्षर्ता अभियान को तो चलाना ही था क्योंकि कहीं न कहीं इस सब के पीछे निरक्षर्ता रूपी भूत तो चुपा ही था सबसे पहला काम किया गया कि आपस में मिलजुलकर एक कारय योजना बनाई गई जिसके तहट एक रणनीती बनाकर काम शुरू किया गया पूरे जिले में 4,35,000 लोगों की पहचान की गई जिनें पढ़ाने के लिए साक्षर्ता केंदर पर लाना था पहचान के बाद काम किया गया संगठन बनाने का टोला से लेकर जिलास्तर तकी समितियां बनाई गई जिससे अभियान हर सतर पर सुचारू रूप से चल सके इस बात का खास ध्यान रखा गया कि संगठन में समाच के हर तबके की भागीदाई हो जब संगठन का आधार मजबूत हो चला तो काम किया गया पढ़ने लिखने का मोहल बनाने का गाव से लेकर शेहर तक जुलूस निकाले गए और नारा दिया गया हर माता की एक ही इच्छा बच्चा पाए स्कूल की शिक्षा जगा जगा समाच के प्रभावशाली लोगों को लेकर लगातार बैटके की गई इतना ही नहीं लोगगीतों को लोगदुनों में पिरोकर साक्षरता संदिश गाव गाव में फिलाया गया ताकि खुद ही लोगों की अंदर पढ़ने लिखने की ललक पैदा हो गावालों को समझाया गया कि अगर वे बंडिक जाते हैं तो विकास की प्रकरिया का फायदा उठा सकेंगे समाज एक पिछरा पंदूर होगा और वे अपनी सही जगा हासिल कर सकेंगे इस अभ्यान से उन लोगों को सम्मान मिला जिने पहले बेकार और फालतू समझा जाता था समाज में उनकी कोई पूछ नहीं होती थी कुछ वर्ग के लोग हैं जो अत्यंत दलित हैं शामान ने धारा में उनमें एक मनोवर्ति पैदा कर दी गई कि सिक्षा उनका अधिकार ही नहीं है हमने उनमें यतना जगाई कि सिक्षा उनका भी अधिकार है उन्हें विद्याले तक नहीं जाने दिया जाता था या वो नहीं जाते थे तो हमने उन्हीं छेत्रों को प्रात्मिकता दी हमने उन्हीं छेत्रों में विद्याले को पहले खोला ओ अत्यंत गरीब का टोला हो मुसर का टोला हो डूम का टोला हो और उन्हीं छेत्रों पर जाद तो उससे उपर के लेडर में स्वतह जागुरुकतावरी उहां से मांग आने लगी कि हमारी यहां भी हो तो हम लोगों ने ऐसे ही विस्तारित किया यह समाजी का आस्पर्ट है इसका समाज पर काफी सकारात्मक असर पड़ा स्थापित लोगों के बर्चस्व कुछ नौती मिली और एक नया वर्ग तयार हुआ जो आम लोगों की आवाज बनी यह वर्ग विकास के कारेक्रम सही जंग और सही जगा पर लागो हो इसके लिए सीधा हस्तशेव करता है इसका नेत्रत्व भी द्वित्य पंक्ती के लोगों के हाथों में दिया गया और निरक्शर्ता के खिलाफ लड़ी जा रही लड़ाई को दूसरी आजादी का जंग कहा गया यह हम सब जो है सो मिल करके चला रहा है इसको सब मिल करके एक जन आंदोलन के रूप में चला रहा है इसलिए लोगों ने इसको स्विकारा और जो उनको समभावना देखी कि हम बास्तव में एक मासम मुवम्मेंट के एक भागेदारी बन रहे हैं और हमने कॉल भी दिया कि इसमें किसी को पैसे नहीं मिलेंगे सभी जो है संग्सेवा की भावना से इस काम में आगे आएंगे हमारे पास काफी जो है सुव वोलेंटियर्स मिले इसमें जो अनिम्पलाइड यूथ थे और गार्जन्स काफी काफी सपोर्ट मिला जब हमने इस तरह का कॉल दिया तो मास मुहमेंट के नाम पर लोग जो है इस कार्जकरम से जुर गए लोगों ने पैसे को पीछे किया कहते हैं जब प्रयास अच्छा हो तो स्वभावेखे नतीजा भी सुखद होगा वैसे तो हर जगा गाव देहात में लोग पढ़ते नजराते हुई है पर सबसे महत्वपून बात जो हुई है वो यह कि इसकी बज़े से वे लोग साथ बैठ कर पढ़ते हैं जो कल तक आपस में दूरी बनाए रखना चाहते थे आज वे अंगूठे की बज़ाए हस्ताक्षर करते हैं अखबार में देश-दुनिया की खबरे पढ़ते हैं किसी की बहकावे में तुरंत रही आते बल्कि सोच समझ कर अपना हर काम करते हैं पढ़िए शुरू के लिए दसखत उसका जान लिए ने, पिर रहा आहया कुछ हो पहला एक खाती शुरू के लिए, उखली साक्षर्टा का सबसे पहला अशर तो यह है कि हम लोग किसी भी कल्यानकारी सरकारी योजनाओं के लिए लाभार्थी चैन के लिए गाउं में जाते थे पहले तो अंगुठे निशानों का ही दर्सन होता था अब ऐसी इस्थिती नहीं है अब जब भी हम लोग लाभुकों के पास जाते हैं या जांस करने जाते हैं तो वह अंगुठे निशान के बदले में दस्तखत्वी बनाते हैं यह एक परिवर्तन धीरे धीरे आया है जो की सुख़द है भूले भाले गाव वालों की रुची साक्षरता अभियान में बनाये रखने के लिए सरकारी अधिकारी भी अकसर साक्षरता केंद्र पर जाते जिससे पढ़ने वाले नवसाक्षरों में हमेशा उत्सा कि अधिकर बनाके सरकारी स्तर पर ये घोशना की गई कि जो कंग्यवयत्रव Heidi अभियान से जुड़ा होगा उसे हर सायो पर प्रात्मिक्ता मिलेगी कि जो पंचायत पहले पुर्ण शाक्षर होगा, वहाँ पर हम विकास के जितने लंबित कार्य हैं उसे प्रात्मिक्ता पर पुरा कर देंगे हमने यह भी कहा है कि जितने नवशाक्षर हैं उनको विकास कार्यक्रमों से हम जोरेंगे एक और बात ये हुई कि अभियान की बदरत सधीयों से परंपराओं में जकडी महिला समाज भी बड़ी तादाद में सामने आई और वे रचनातमक कारे में जड़ गई महिला तो घर के अंदर बांधी रहाती थी, वेस हो थी हम जेल के तरह बठे हुए हैं, अपना अधिकार को समय नहीं पाती थी, पुरसों के अधिकार में रहाती थी जोते, हम लोग संगठन बनाने के बाद ऐसा बैसा बोले कि को बहुत होने, घर में रहेगी, पुरसों के पर उट जाते हैं तब ही तो आज साक्षरता की लाले महर तरफ अपनी छटा भी खेती नजर आ रही है जिससे सारा प्रेट सा रंगीन में हो चला है मैं तो थक गई भाई अब चलना मेरे बस की बात में चाता का घर तो भी बहुत दूर है क्या बात है मनु तिरी तभियत तो ठीक है हाँ तू तो कभी थकती नहीं जी बस मैं थक गई आज मूट कुछ उगड़ा उगड़ा है बेहना का तो तो कभी मेहनद करने से ठेकती ही नहीं थी तुम्हें पता है कि किसान लोग कितनी मेहनद करते हैं ये लोग बेहनद नहीं करेंगे तो खाएंगे क्या सही है देख अभी तू नहीं कह रही थी कि जगा कितनी सुंदर है पर पहाड़ी लाके तो इससे भी अधिक सुंदर होते हैं अच्छा दूर दूर से लोगों को पानी लाना वड़ता है गाए भैस के चारे के लिए दिन भर घूमना पड़ता है तो? यहीं देखा जाए तो उनमें इच्छा शक्ति की नहीं जबरदस्त है न? हाँ जो काम करना है तो करना है कहते हैं पहाडी जगे केवल देखने में सुंदर होती है वास्तव एक जिन्दगी बहुत कठिन होती है और अगर इस इलाके में जाकर कुछ करना हो तो परेशानियों की सूची लंबी है लेकिन अगर दृड इच्छा शक्ति के साथ कुछ किया जाए तो सफलता भी मिलती है कुछ ऐसा ही कर दिखाया है कुलापुर जिले के बेसरफ गाउं के साक्षरता कर्मियों ने उन आदिवासियों की जिन्दगी में खुश्या बिखेरी है जिनकी जिन्दगी विकास नाम के शब्द से कोसो दूर थी जिले के अंतिम छोर पर बसा है ये गाउं यहां के कुलापादी तीन सो के करीब है वो भी एक ही जगे पर इकठी नहीं बलकि दूर दूर तक छित्राई हुई खाने कमाने का मुख्य जरिया है जंगल में पशुओं को चराना और थोड़ी बहुत खेती बस इतने में ही मस्त रहते हैं ये आदिवासी अंदाजा आपको भी लग गया होगा हरे भरे खेतों से होकर आते मदुर गीतों से ये तो रही इलाके की बात गाउं में ज्यान की प्रकाश का आगमन किया विध्याले की शिक्षकों ने पहला काम जो किया गया वो था घर घर घूमकर निरक्षरों का पता लगाने का चलि निरक्षरों का पता तो लग गया पर काम यहीं खत्म नहीं हुआ पढ़ने के लिए जो लोग आते थे, लोग नहीं आते थे, उसको क्या करना हमको दो बार, ती बार या चा बार, बार बार उसको घर में घर को जाना पड़ता था, घर के जाने के बाद उसको हमने बताया थे कि जो आपको क्लाश रो हो रहा है, प्लोड सक्षरत का वर्ग शु कहीं जोपड़ी नुमा घरों की बाहर साक्षरता की चिन लगाए गए तो कहीं पढ़ने लिखने का संदेश देते नारे लिखे गए दीरे दीरे अपनी ही धुन में रमे रहने वाले आदिवासियों को एसास होने लगा कि अगर वे पढ़ लिख गए तो नकेवल अपना बलकी आने वाले पीडियों का भी भविश्य बना सकते हैं तभी तो गाव में महच कैमेरा के आने की खबर सुनकर सारे की सारे गाववासी हाथ में स्लेट और किताब थामे घर से बाहर आ गए वे हमें ये बताने को आतुर थे कि अब हम अनपढ नहीं रहे चूंकि इलाका पारंपरिक ठेरा तो इन आदिवासियों को साक्षरता कक्षा में लाने का तरीका भी पारंपरिकी इस्तमाल किया गया कक्षा शुरू होने से पहले घर घर जाकर नगाडे के साथ मुनादी कराई गई कि चलो पढ़ने को कक्षा में चलो जब इतने प्यार सी कक्षा में आने के लिए इन्हें आमंतरत किया गया तो फिर क्या ये घर में बैठने वाले थे स्लीट पैंसिल उठाई और चल दिये कक्षा की ओर पढ़ाई के प्रती ये कितने गंभीर है इसका पता लगता है कि शिक्षक ने एक सवाल पूछा नहीं कि खड़े होकर तुरन जवाब दे दिया किताबी क्यान के अलावा क्या कुछ और व्यावारिक फाइदा भी मिला है इन्हें जी हाँ, सुनीता वारक काटे कर तो यही कहती है गाउं का प्रधान गंगाराम भी कोटे कर कहता है कि गाउं में पढ़ाय लिखाई की बज़े से ही बिजली नसीब हुई साक्षर्ता कक्षा में इनको आम जिंदगी से जुड़ी दूसरी चीजों के बारे में भी बताया जाता है जैसे खेती करते वक्त किन किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए और जब ये पढ़ लिख गए तो इसका पहला असर दिखा कि आज इनकी बात छोड़िये इनके बच्चे तक कक्षा में दिल लगा कर पड़ते हैं और सरकार की तरफ से सिलाई कड़ाई के लिए सिलाई मशीन भी दी गई है सही काम हमारे अंदर काम करने की लगन हो दुरे निश्य हो तो हरी कटनाई का सामना किया जा सकता है तो हमास क्यों रहे हो वैसे जातर वाशन तू देती है आज मेरी बात मानीली हम दोनों की छोड़ हमें कुछ करना चाहिए करना चाहिए हां क्या करना चाहिए जैसे की गरीबों के लिए कुछ करना चाहिए बेसहारों के लिए अंपड़ों को पढ़ाना चाहिए हाँ करना तो चाहिए पर एक बात है चाहे गरीब हो चाहे बेसहारा, चाहे अनपड इन लोग की हालत इतनी खराब क्यों है ऐसा नहीं है कि इन लोग की भलाई ये कल्याण के लिए कोई कुछ नहीं करता कई सरकारी योजनाय हैं पर इन लोग को इसके बारे में बिलकुल भी जनकारी नहीं है इसलिए उसका फाइदा नहीं उठा सकते है कुछ अलग और कुछ खास करने का जजबा तो हमेशा से इस चतिसगर के लोगों में रहा है और बात जब चतिसगर की रदैस तली बिलासपुर की हो तो क्या कहने ये बात देखी जा सकती है इलाके की लोग कलाओ में और महसूस की जा सकती है लोगों की आम गती विध्यों में कुछ साल पहले जब जिला राश्ट्रे साक्षरता मिशन की अगवाई में पढ़ने पढ़ाने का कारिकरम शुरू हा था तो इसकी गूंच पूरे हिंदुस्तान में सुनाई पड़ी थी जानते हैं क्यों पहली बार इस अभियान में इतनी बड़ी तादाद में जन भागिता देखने को मिली थी देखते ही देखते इसी जन अभियान ने पूरे जिले की तस्वीर ही बदल कर रग दी कहां आदिवासी अंचल के लोग जिनकी बधाली छुपाई नहीं छुपती थी रोजी रोटी की तलाश में इनका दरदर भटकना आम बात थी मदद के लिए कहीं जाते भी थे तो जुबान से आवास तक नहीं निकल पाती थी कहीं न कहीं इसके पीछे अशिक्षा रूपी भूती था जो भूले भाले आदिवासियों को आगे बढ़ाने की बजाए पीछे धकेल रहा था लेकिन जिले में साक्षर्ता अभियान के चलने का असर दिखता है सरकारी कारेक्रमों के क्रियानवन में साक्षर्ता कार्यक्रम का ही नतीजा है कि बिलासपूर आज हिंदुस्तान के उन अग्रणी जिलों में है जहां पर सूचना के अधिकार को व्यापक पैमाने पर लागू किया जा रहा है आज शास्किय योजनाओं में इतना खुलापन है कि सारजनीक वित्रन प्रणाली की दुकान पर बोट टंगा नजर आता है जिसमें लिखा है कितनी सामगरी बंटी है और कितनी बच्ची है इसी तरह ग्राम प्रधान जन अदालत में गाम वालों को गाम में हो रहे विकास कार्यक्रमों की जानकारी देता है एक तरफ तो बेशक साक्षरता कार्यक्रमों के फलस्वरूप, सरकारी कार्यक्रमों में जनता की भागिदारी बढ़ी लेकिन दूसरी तरफ समय की साथ-साथ साक्षरत अभियान में एक ठहरावसा आ गया जब स्वयम सेवक लोगों के पास जाते तो उन्हें तरे-तरे की सवालों से होकर जूजना पड़ता कई ऐसे समस्यक बताते रहते हैं लोग अब चंद्री का बाई की ही बात लीजिए कहती है कि पड़ने के लिए कैसे जाएंगे घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं कौशलिया भी यही कहती है कि पहले रोजी रोटी कमाने के लिए जाओं या पड़ने ऐसे अंगिनत सवालों का उठना एक लिहास से जायस भी था तंग गलियों में बसी जुगी जोपडियों में रहने वाले ये लोग बुनियादी सुविधाओं से भी वन्चित थे रहने को घर नहीं पीने की पानी की व्यवस्ता इतनी खराब कि नलों के पाईप हमेशा गंदे पानी से भरी रहते थे शौचालाई के व्यवस्ता तो थी ही नहीं छोटे बच्चों के पढ़ने के लिए न तो आसपास कोई स्कूल था और नहीं लोगों के पास रोजगार का कोई साधन इन्हीं लोगों को ध्यान में रखकर अभियान आशा के नाम से अभिनव साक्षर्ता के शुरुवात की गई परंप्रागत साक्षर्त आंदलोनों से अलग हट कर पहले पहल यहान लोगों की रोजमर्णा की जरूतें पूरी करने पर जोर दिया गया लगातार बैठकों में लोगों को समझाया गया कि अभियान आशा की कारियों में अगर वे सेवागी बनते हैं तो उनकी जीवन में सुखत परिवर्तन आ सकता है हालांकि शुरुवात के दिनों में लोगों के मन में तरह तरह की आशंकाएं थी लेकिन धीरे धीरे उसे दूर किया गया कई जगों पर कारेकरताओं ने श्रमदान कर साफ सफाई की ताकि वे लोगों का विश्वास जीच सके पुराने मकान की जगे नए मकान बनाए गए गंदे पानी के निकास के लिए नाली का निर्मान किया गया पीने के पानी के लिए जगे जगे नन लगाए गए चौड़ी सडकें बनाए गई ताकि लोगों की आवाजाही सुगमता से हो सके इन सब के लिए सरकार ने सस्ते दरों पर रिण वसामगरी उपलप्त करवाई जमीन की पट्टे तो मुफ्ती दिये गए कभी तो उर्वशी की जुबां से इस तरह के आत्मविश्वास भरे शब निकलते हैं अपना घर मिल गया तो अपना खा रहे हैं अब अपना खुद का जमीन हो गया अब कोई कुछ नहीं बोल सकते आसा लगता है और दूसरे के में थे तो कोई भी कुछ बोल देता था तो अपने आपसे डर की महसूस लगता था न कि आज यहां एकल भगा देंगे तो कहा जाएंगी इस टेक एक बात शुरू से देखने में ये आई कि बस्ती की महिलाओं में अभियान की प्रती काफी उतावलापन था जो पुरुशों में नहीं था यही वजह रही कि बस्ती में कक्षा शुरू होने पर भी महिलाई ही बड़ी संख्या में सामने आई कला जथे की टीम भी पीछे नहीं रहती है बल्कि वो तो गीट संगीत के माध्यम से ऐसा समा तयार करती है कि लोग बस उसी में हो जाते हैं यह तो रही अभिनाव साक्षरता की बात अब ज़रा जिले के शक्ती प्रखन के पतेरा पाली गाउं में चल रहे संपून साक्षरता अभियान को देखें यहां भी आगे महिलाई ही है कैमेरा टीम के गाउं में पहुँशते ही सारी महिलाई कतार बद होकर अपनी किताब लिये खड़ी नजर आती है थोड़े पल के लिए ऐसा लगा मानोगे हमें बतलाना चाह रही है कि हमने भी अपना नाता किताबों की संग जोड़ा है अब हम भी पढ़ने लिखने में पीछे नहीं है पढ़ो लिखो भाई मेरी बेहना पढ़ो लिखो जी आई एका खगगा पढ़ो लिखो जी आई एका खगगा पढ़ो लिखो जी पढ़ो लिखो भाई मेरी बेहना पढ़ो लिखो जी आई एका खगगा पढ़ो लिखो जी आई एका खगगा पढ़ो लिखो जी